Good morning friends, आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं EMPIRICAL FORMULA and MOLECULAR FORMULA और दोनों के रिलेशन से बात करेंगे और QUESTION पे बात करेंगे। उससे पहले हम एक मोटिवेशनल कोट पे बोल रहे हैं, किसी को अपना मत समझो, किसी को अपना मत समझो, जो सपना अपने दिल की, जो सपना अपने दिल की आँखों से देखा उसे पूरा करो। लोग तुम्हें पागल जरूर कहेंगे, लोग तुम्हें पागल जरूर कहेंगे, कभी किताब खोलकर उस सपने के पीछे भाग करते देखो। मतलब ये बहुत अच्छी लाइन कहा गया है। चलिए अब हम क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, बात कर रहे हैं MOLECULAR FORMULA। MOLECULAR FORMULA, MOLECULAR FORMULA क्या होता है? The formula, the compound, the compound in which exact number of atom in the constituent molecules of the compound, compound is known as molecular formula. MOLECULAR FORMULA क्या होता है? मतलब कोई भी एटम का अगर हम उसको फिक्स्ड रेशियो में कंपाउंड की तरह जो हम व्यवहार करें तो उसको हम लोग MOLECULAR FORMULA कहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग इसको कैसे समझेंगे? For example, for example NH4, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एग्जैक्ट नंबर ऑफ एटम को यहाँ पे कंसीडर करते हैं, लाइक CH4, SO4, मतलब इस जैसे जो फिक्स कंपाउंड में कोई भी एटम का जो निर्माण करते हैं उसको हम लोग क्या बोलेंगे, MOLECULAR FORMULA बात करेंगे। अब हम बात करने जा रहे हैं EMPIRICAL FORMULA। EMPIRICAL FORMULA, EMPIRICAL FORMULA क्या होता है? ये भी एक टाइप का क्या होता है, कंपाउंड ही होता है, बट कंपाउंड में जिस टाइप को हम अगर हम रेशियो में सभी को डिवाइड करने का जो काम करता है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, EMPIRICAL FORMULA। Means The compound, the compound in which which number of atom are fixed in the ratio of the compound is known as empirical formula. Empirical formula कहा जाता है कोई भी कंपाउंड को अगर हम रेशियो में डिवाइड करने का जो भी काम करते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, EMPIRICAL FORMULA। जैसे फॉर एग्जांपल, एग्जांपल, एग्जांपल क्या होगा, मतलब यहाँ पे बहुत सारे एलिमेंट को हम लिख सकते हैं, जैसे C six H twelve O six. अब यहाँ पे मुझे EMPIRICAL FORMULA किसी के बनाना है तो यहाँ पे एलिमेंट को हम लोग कंसीडर कर लेंगे, यहाँ पे कितने एलिमेंट है, तो यहाँ से पता चला यहाँ पे हाइड्रोजन, कार्बन और ऑक्सीजन, यहाँ पे तीन एलिमेंट है, तो यहाँ पे लिख देंगे कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन। अब जो भी वैल्यू है उसका जितना एटम है वहां पे हम लोग इसको लिख देंगे। तो यहाँ पे कितना है, सिक्स, ट्वेल्व और सिक्स। यहां से देखने से पता चला, मतलब क्या रेशियो का मतलब होता है कोई भी कंपाउंड में मतलब फिक्स रेशियो से उसको हम लोग डिवाइड करेंगे। तो यहां से हम कॉमन निकालेंगे, अगर सिक्स से इसको डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे कितना बचेगा, सी एच टू ओ, मतलब ये क्या है कि कंपाउंड का तरह के व्यवहार करने लगा। C six H twelve O six ये क्या है, ग्लूकोज का फॉर्मूला है। यहां से हम लोग किसी का EMPIRICAL FORMULA निकाल लेते हैं। अब हम लोग दूसरा एग्जाम्पल बात करने जा रहे हैं, C two H four, C two H four. यहां पे देखेंगे, यहाँ पे नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं, दो है, तो यहाँ पे कार्बन और हाइड्रोजन यहाँ पे लिख देंगे। कार्बन हाइड्रोजन के बाद यहाँ पे जो कार्बन का जितने एटम है वहां पे यहाँ पे लिख देंगे टू और फोर। अब क्या करेंगे, यहाँ पे जो लेस्ट मतलब देखेंगे तो दो से इसको डिवाइड करेंगे तो कितना बनेगा, वन और टू। तो अब जो मेरा रिलेशनशिप बनेगा सी एच टू। इस टाइप का हम लोग किसी का EMPIRICAL FORMULA निकाल सकते हैं। अब हम बात करने जा रहे हैं रिलेशनशिप बिटवीन MOLECULAR FORMULA और EMPIRICAL FORMULA, मतलब रिलेशन कैसे सिर्फ इसमें MOLECULAR FORMULA और EMPIRICAL FORMULA में बनता है। MOLECULAR FORMULA equal to N into EMPIRICAL FORMULA। इससे हम लोग रिलेशनशिप में अगर EMPIRICAL FORMULA दिया हुआ तो MOLECULAR FORMULA निकाल लेंगे और MOLECULAR FORMULA दिया हो तो MOLECULAR FORMULA निकाल लेंगे। अब हम बात करने जा रहे हैं एक QUESTION से आपको MOLECULAR FORMULA और EMPIRICAL FORMULA कैसे निकालते हैं। एक कंपाउंड, एक compound contains 4% of hydrogen, 24% of carbon and 70% of chlorine. Its, its molar mass is 98 gram. What are the its empirical and molecular formula? Molecular formula. A compound contains 4% of hydrogen, 24% of carbon and 71% of chlorine. Its molar mass is 98 gram. What are the, the its empirical and molecular formula? सबसे पहले निकालने से पहले हम लोग सभी का मोल निकालेंगे। Solution, mole of, mole of hydrogen. Mole of hydrogen क्या होता है? गिवन वेट बटा फार्मूला वेट। जो वेट दिया है वो सौ, जो फार्मूला वेट है सौ। यहाँ से हम लोग निकाल लिए, इसका फार्मूला वेट हाइड्रोजन कितना है? एक तो एक निकाल लिए। अब बात करेंगे मोल ऑफ कार्बन। अब कार्बन का कितना फार्मूला वेट है? 24, गिवन वेट 24 और इसका फार्मूला वेट कितना होता है? 12। तो यहाँ से 12 लिख देंगे, तो यहाँ से 2 आ गया। अब क्या निकालना है? 70% ऑफ क्लोरीन। तब यहाँ से निकालेंगे मोल ऑफ क्लोरीन। यहाँ से मोल ऑफ क्लोरीन निकालेंगे तो यहाँ से कितना निकाल लेंगे, यहाँ से हम लोग करेंगे कितना दिया हुआ है? 71, 71। इसका गिवन वेट कितना होता है? 35.5। और इसका गिवन वेट कितना दिए, मतलब फार्मूला वेट यहाँ पे कितना निकाल दिए, तो यहाँ से हम निकाल लिए 2। अब सभी के मोल निकालने के बाद अब हम यहाँ पे एक कंपाउंड का जो निर्माण करेंगे, यहाँ से जो करेंगे तो क्या आ गया, C C H four C two H four C L. यहाँ से इस कंपाउंड का जैसे यहाँ पे हाइड्रोजन कितना था फोर, फोर लिख दिए, कार्बन कितने थे दो, दो लिख दिए, क्लोरीन कितने थे दो, तो दो यहाँ पे हम लोग लिख दिए। अब बात करेंगे जो हम की जो बात कर रहे थे, यहाँ पे क्या बोले थे, empirical formula and molecular formula. यहाँ से निकालने से पहले इसको हम सभी को डिवाइड कर देंगे, सभी में कॉमन है तो यहाँ से कॉमन निकालेंगे, टू से डिवाइड करेंगे तो C H two C L. यहाँ से मुझे तो यहाँ से हम लोग क्या EMPIRICAL FORMULA निकाल लिए। अब हम बात करेंगे इसका जो दिया हुआ है मोलर मास ऑफ 98 ग्राम। अब इसका मोलर मास ऑफ 98 ग्राम निकालना, तो यहाँ से हम लोग एन से यहाँ से रिलेशनशिप निकाल लेंगे। तो यहाँ पे एन इक्वल टू लिखेंगे, जो गिवन वेट दिया हुआ है सो मोलर मास कितना दिया है 98 ग्राम। अब इसका जो फार्मूला वेट देखेंगे C H two C L का, कार्बन का कितना होता है 12, तो इसको 12 और प्लस हाइड्रोजन का कितना होता है एक, एक into two, two plus C L का कितना होता है thirty five point, thirty five point five. तो यहाँ पे कैलकुलेशन इजी करने के लिए हम लोग 35 ले लेते हैं। तो यहाँ से निकला 35 और 12, 35 और दो सैंतीस, दस सैंतालीस और दो उनचास। यहाँ पे एग्जैक्ट वैल्यू सी एल का 35.5 होता है, बट यहाँ पे कैलकुलेशन इजी करने के लिए हम लोग यहाँ पे 35 को कंसीडर किए हैं। तो यहाँ से मेरा जो एन का जो वैल्यू निकलेगा 98 बटा 49, यहाँ से कितना निकाल लिए, यहाँ से जो डिवाइड करेंगे तो यहाँ से मोल कितना निकाल लिए 2। अब जो मेरा ये वैल्यू जो दिया हुआ है, अब जो मेरा वैल्यू दिया हुआ है C H two C L, तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे C H two C L को यहाँ पे वेयर, वेयर एन बराबर टू, वेयर एन बराबर टू, देन दिस कंपाउंड ये निर्माण किए हैं, तो यहाँ से इसको क्या करेंगे 2 से यहाँ पे इसको इंटू कर देंगे, तो क्या पे यहाँ पे बन जाएगा C two H four C L. मतलब क्या कोनो से तरीका से करने के बाद मुझे इस एलिमेंट को प्राप्त हो जाता है। यहाँ से हम लोग क्या इजी वे में निकाल सकते हैं। क्या किए, एक compound contains 4% of hydrogen, 24% of carbon and 71% of chlorine. Its molar mass is 98 gram. What are the its empirical formula and molecular formula? तो यहाँ पे सबसे पहले क्या किए, हाइड्रोजन था उसका मोल निकाल लिए, 4 निकाल लिए, मोल ऑफ कार्बन निकाल लिए, गिवन वेट बटा फार्मूला वेट, गिवन वेट 24 बटा यहाँ से निकले 2 निकाल लिए, मोल ऑफ क्लोरीन निकाल लिए, इतना निकाल लिए। अब C H two four C L निर्माण किए, यहाँ पे क्या किया था, एम्पेरिकल फिक्स्ड रेशियो निकालना था। एम्पेरिकल फार्मूला यहाँ से 2 से हम लोग सभी में डिवाइड कर दिए और यहाँ से हम सभी का फार्मूला वेट निकाल लिए।
जो एन रिलेशनशिप आया है यहाँ से हम लोग निकाल लिए हैं। MOLECULAR formula equal to N into EMPIRICAL formula, तो एन बराबर हम लोग को क्या निकल जाएगा, MOLECULAR FORMULA बटा EMPIRICAL FORMULA। इससे हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। Thanks for watching this video. Now subscribe our channel JLC Hajipur. Thank you.